Hello friends, my name is Pragun Gupta और आप देख रहे हैं मेरा channel PG classes making way through shortcuts. तो फ्रेंड्स, हमने पिछली दो वीडियोस में किया था सीएम स्टेट्स और उनके सीएम्स। वो हमने ट्रिक्स से किया था, वो ऐसी TRICKS थी जो आपको ज़िंदगी भर कभी नहीं भूलेंगे। आप एक बार देख लोगे तो चलते फिरते आपको वो याद हो जाएगी, तो वो कभी भूलेंगे नहीं आप। तो ऐसे ही कुछ TRICKS लेके आज मैं आ रहा हूँ। आज मैं टॉपिक जो कवर करूँगा वो है Cricket के रिलेटेड जो भी Cups और Trophies हैं वो मैं कवर करूँगा कुछ TRICKS के साथ, जो कि आपको चलते फिरते ही याद हो जाएंगे। आपको इतना स्ट्रेस नहीं देना है इस पर याद करने में, आपको ऐसे ही याद हो जाएंगे। तो दोस्तों, इससे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ कि जो मैं TRICKS यहाँ आपको बता रहा हूँ वो आपको एटलीस्ट एक बार खुद से लिखनी है। मतलब यहाँ एक बार पढ़ेंगे आप, देखेंगे इसको, लेकिन फिर वो अपनी कॉपी में जहाँ भी आप नोट्स बनाते हैं उसको नोट करते रहें। आप एक बार नोट करेंगे तो फिर तो कभी ज़िंदगी में आपको नहीं भूल सकता वो। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं एक बार आपको Trophies का नाम बता देता हूँ क्या क्या है। पहले आ गई Deodhar trophy, C K Naidu trophy, G D Birla trophy, Rohinton cup, Duleep trophy, Vijay, Vijay Hazare, Rani Jhansi trophy, Sharjah cup, Gavaskar trophy, Gillette cup, Singer cup, Titan cup, champion trophy, Asia cup, Ashes cup, Irani cup और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। तो दोस्तों हम देखते हैं अब इसको TRICK से कैसे करेंगे। तो देखो, Cricket आपको पता है कि सब इसके दीवाने हैं। जब भी Cricket स्टार्ट होता है, ठीक है, तो क्या होता है कि हम टीवी के आगे बैठ जाते हैं। उसके बाद कोई देव भी अगर ऊपर से आ जाएगा ना, हमें बोलेगा कि उठना है यहाँ से, तो हम नहीं उठेंगे जब भी Cricket स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो कोई देव भी आ गया तो देव को हम कैसे करेंगे, देवधर ट्रॉफी इससे रिलेट करेंगे, ठीक है। तो हम नहीं उठेंगे, ठीक है। कोई बिरला ही होगा, बिरला मतलब कोई एक आधा ही होगा जो उठ जाएगा, ठीक है। जब भी Cricket स्टार्ट होगा तो देव भी आ जाए, हम नहीं उठेंगे, कोई एक आधा होगा, कोई बिरला होगा जो उठ जाएगा, तो बिरला से जी डी बिरला ट्रॉफी हो गया, ठीक है। उसके बाद आ गया, जब भी Cricket स्टार्ट होता है तो क्या करते हैं, हम टॉस करते हैं सबसे पहले, तो वो सिक्का उछालते हैं ना, सिक्के, तो इससे हो गया सी के नायडू, ठीक है। सिक्का उछालने से क्या हो गया, सी के नायडू ट्रॉफी, ठीक है। उसके बाद आ गया सिक्का उछाला, टॉस हुई, Cricket स्टार्ट हुआ, उसके बाद बैटिंग करने आए ओपनर। ऐसे तो रोहित शर्मा और शिखर धवन आते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे रोहित और मुरली विजय लेके चल रहे हैं, ठीक है। तो रोहित से हो गया रोहिंग्टन कप और मुरली विजय से हो गया विजय हज़ारे ट्रॉफी, ठीक है। और दोस्तों एक आपको चीज़ इसमें रिलेट करनी है, दुलीप जो ट्रॉफी है उससे आपको दुलीप को आपको रिलेट करना है बॉलर से, ठीक है। तो आपको दुलीप कुमार, मतलब आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो दुलीप कुमार हीरो थे उसको, उनको, उनके जो एक्शन थे उनको रिलेट करना है आपको बॉलिंग एक्शन से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको रिलेट करनी है, ठीक है। तो अब आ गया विजय और मुरली विजय और रोहित शर्मा आए बैट करने, बैटिंग करने, और वो बैट लेके आए, और बैट किसके तरह है, जैसे रानी झांसी की तलवार, ठीक है, तलवार की तरह बैट, वो ऐसा बैट लेके आए, ठीक है। उसको आप रिलेट कर सकते हैं। तो रानी झांसी ट्रॉफी भी आ गया, ठीक है, विजय हज़ारे भी आ गया, रोहिंग्टन भी आ गया, रोहित शर्मा, दुलीप ट्रॉफी आ गया कि एक्शन जो था बॉलर का वो दुलीप कुमार जैसा था, ठीक है। उसके बाद आ गया आपका दोस्तों, आपको पता है कि जो पहले कैप आती थी, जो हेलमेट आती थी इंडिया की क्रिकेटर क्रिकेटर्स की, उनमें सहारा का एक लोगो था। आजकल वो नहीं है, लेकिन पहले था। तो अगर आप चाहो तो आप देख सकते हैं, ये सहारा का लोगो जो है वो आपकी शर्ट पे भी दिखता था, जर्सी पे भी दिखता था और आपको हेलमेट पे भी दिखता था, ठीक है। तो क्या है, सहारा की टोपी और शारजा का मैदान, ठीक है। बैटिंग करने आए, सहारा की टोपी पहनी थी, मैदान किसका था, शारजा का मैदान था, तो इससे शारजा कप हो गया। उसके बाद आ गया हमारा गवास्कर ट्रॉफी। अब गवास्कर ट्रॉफी को कैसे रिलेट करेंगे, सुनील गवास्कर, ठीक है, वो आए कमेंट्री करने। कमेंटेटर कौन है, सुनील गवास्कर। क्लीन शेप में आए, क्लीन शेप किससे, जिलेट से, ठीक है। जिलेट आपको पता है वो आता था शेविंग, जिलेट से क्लीन शेव करके आए और उनके साथ अपनी प्रमोशन के लिए, सॉन्ग प्रमोशन के लिए कोई सिंगर आया था टाइटन की घड़ी पहन के, ठीक है। और देखते ही देखते हम मैच जीत गए, ठीक है, मैच जीत गए, चैंपियन बन गए एशिया में, और हारने वाली टीम जलकर खाक हो गई। खाक मतलब एशेज, ठीक है, जलकर खाक हो गई मतलब एशेज, ठीक है। अब इन सबको हम एक बार दोबारा से देखते हैं हमको कैसे याद रखना है। पहले आ गया, जब भी हम Cricket स्टार्ट करते हैं तो कोई मतलब Cricket उसके आगे बैठ जाते हैं टीवी के आगे, तो कोई देव भी आ जाएगा तो हम लोग नहीं उठेंगे वहाँ से, कोई बिरला ही होगा जो उठ जाएगा। तो देवधर ट्रॉफी और बिरला ट्रॉफी हो गए। स्टार्ट कैसे होता है मैच, सिक्के उछालने से, मतलब सी के नायडू ट्रॉफी, ठीक है। फिर आते हैं रोहित शर्मा और मुरली विजय, रोहिंग्टन कप और विजय हज़ारे ट्रॉफी, ठीक है। और बैट लेके आते हैं, और बैट कैसी शेप का, जैसे तलवार होती है रानी झांसी की, ठीक है, तो रानी झांसी ट्रॉफी हो गया, ठीक है। अब आ गया दुलीप कुमार आ गया आगे, और सामने कौन है, दुलीप कुमार की एक्शन की तरह बॉलर, तो दुलीप ट्रॉफी भी आ गया। सहारा की टोपी पहनी थी उन्होंने या जर्सी पहनी थी, कुछ भी आप रिलेट कर सकते हो। शारजा का मैदान था जो कि दुबई में है, और हमारे कमेंटेटर कौन थे, सुनील गवास्कर थे, तो गवास्कर ट्रॉफी हो गया। क्लीन शेव करके आए थे तो जिलेट कप हो गया। उनके साथ कौन था, एक सिंगर आया था टाइटन की घड़ी पहन के, सिंगर कप हो गया, टाइटन कप हो गया। फिर हम मैच जीत गए, चैंपियन बन गए, चैंपियन ट्रॉफी, एशिया में चैंपियन बन गए, एशिया कप, ठीक है। और जो सामने वाली टीम थी वो जलकर खाक हो गई, तो एशेज कप। अब दो आपके बचते हैं, ईरानी कप और सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। तो इसको आपको कैसे रिलेट करना है, मैंने ऊपर लिखा हुआ है मुश्ताक अली को लाए थे सी के नायडू जी, ठीक है। तो आपको कैसे देखना है कि सिक्के उछाले तो वहाँ से सी के नायडू आ गया। अब सी के नायडू जी किसको लाए थे, मुश्ताक अली जी को, ये चूज़ करके लाए थे मुश्ताक अली जी को। तो आपको इनसे याद रखना है कि सी के नायडू जी लाए थे मुश्ताक अली को। अब बचा ईरानी कप, ठीक है। अब ईरानी कप को आप कैसे रिलेट कर सकते हैं, आपको पता है कि Cricket जो है वो अब मतलब राजा एक किस्म का खेलों का हम ऐसे बोल सकते हैं, तो राजा रानी उस तरह से थोड़ा सा आप रिलेट कर सकते हैं Cricket को, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की TRICKS जिसमें हमने कवर किया Cricket के रिलेटेड जितने भी Cups और Trophies थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.